साधियों, आज जिस तरह राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है, उसमें राम की सर्व व्यापकता के दर्शन हो रहे हैं। जैसा उत्सव भारत में हैं, वैसा ही अनेक देशों में हैं। आज अयोजन का ये उत्सव रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है। राम लला की ये प्रतिष्ठा वसुदहेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है। साथियों, आज अयोध्या में केवल स्री राम के विग्रह रूप की प्रान प्रतिष्ठा नहीं हुई है। ये श्री राम के रूप में साक्षात भारतिय संस्कृति के प्रति अटूट भी स्वाच की भी प्रान प्रतिष्ठा है। ये साक्षात मानिवे मुल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्राण प्रतिष्ठा है इन मुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपूर्ण विश्व को है सर्वे भवन्तु सुखेदा ये संकल्प हम सद्यों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है ये मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है ये भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिग दर्शन का मंदिर है ये राम के रूप में राष्ट चेतना का मंदिर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है राम भारत का प्रताब है राम प्रभा है राम प्रभाव है राम नेती भी है राम नीती भी है राम नित्यता भी है राम निरंतरता भी है राम विवु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताब्योता की नहीं होता उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्राप्य वर्षानी रागबा अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिष्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई थे हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों आजयो द्यभूमी हम सभी से प्रतेग राम भक्त से प्रतेग भारतिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्यों का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस अउसर पर जो दैव जो दैव ये आत्माए हमें आशिरवाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्रमन से मैसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है ये सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूं यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यहीं इस पल से समर्थ, सक्षम, भव्य, दिव्य, भारत के निर्मान की सौगंद लेते है राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्ट निर्मान की सीड़ी है